दोस्तों, एक सास अपनी बहू को बुलाती है और अपने पास बिठा लेती है। उसके बाद वह अपने बेटे के परम मित्र को बुलाती है और उसको अपने पास बिठाकर कहती है कि बेटा, मैं चाहती हूँ कि तुम मेरी बहू से शादी कर लो। आखिर उस सास ने ऐसा क्यों कहा, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जीतू सौरौत और आप लोग देख रहे हो Brain Demand चैनल। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पेज को फॉलो करना ना भूलें। आज की जो ये घटना है ये निकल कर आ रही है बिहार के छपरा जिले से। बिहार के छपरा जिले में दो दोस्त रहा करते हैं, जिनमें से एक का नाम होता है रमेश और दूसरे का नाम होता है प्रदीप। रमेश जिसके पिता का नाम है राकेश और जो प्रदीप है उसके पिता का नाम है रामचंद्र। अब दोनों बहुत ही गहरे दोस्त थे, एक साथ खेलते कूदते हैं, एक ही साथ बड़े हुए थे और एक ही स्कूल में पढ़ने के लिए जाया करते हैं। धीरे धीरे वक्त बीतता है, वो और बड़े हो जाते हैं और उसी तरह से उन दोनों की दोस्ती भी बहुत ही ज़्यादा गहरी हो जाती है। अब जो यहाँ पे रमेश के पिताजी थे राकेश, वो दिल्ली में जाकर कुछ काम धंधा करने लगते हैं। वहाँ पर उनका काम अच्छा चलता है तो वो अपने बेटे को अपने साथ ले जाते हैं और अपनी पत्नी को भी अपने साथ ले जाते हैं। यानी कि रमेश और रमेश के पिता राकेश और उसकी माँ, वो सभी लोग दिल्ली में रहने लगते हैं। वहाँ पर उसके पिता ने उनका अपना घर खरीद रखा था और उसी घर के अंदर वो रह रहे थे। इधर जो प्रदीप है वो अपने पिता रामचंद्र के साथ गांव में ही रहकर खेती बाड़ी में उनका हाथ बटाया करता है। अब दोनों बच्चे विवाह के योग्य हो जाते हैं, दोनों के लिए लड़कियां देखी जाती हैं और दोनों की शादी कर दी जाती है। जो रमेश है उसकी पत्नी का नाम होता है गीता और यहाँ पर जो प्रदीप है उसकी पत्नी का नाम होता है रंजना। रंजना और गीता दोनों ही बड़ी खूबसूरत थी और दोनों ही परिवार अच्छी तरह से रहा करते हैं, यानी कि यहाँ पे कोई भी कैसी भी दिक्कत नहीं है। दोनों परिवार में बड़ा ही खुशी का माहौल है, बच्चों की शादी हुई है, नई बहुएं घर में आई हैं तो हंसी खुशी सभी लोग रहा करते हैं। अब दोस्तों कहते हैं ना कि किसी को परिवार की नज़र लग गई, दोनों परिवारों को किसी की नज़र लग जाती है। जो रमेश की पत्नी गीता होती है वो गर्भवती होती है और जैसे ही डिलीवरी का टाइम आता है उस टाइम पर किसी कारण से जच्चा और बच्चा दोनों की मौत हो जाती है। रमेश बिल्कुल अकेला रह जाता है और उदास अपनी लाइफ में रहने लगता है। इधर जो प्रदीप होता है, एक रोड एक्सीडेंट में उसकी मौत हो जाती है। उसके जो पिता थे रामचंद्र, वो पहले ही मर चुके थे, तो प्रदीप के घर में केवल प्रदीप की माँ और उसकी विधवा बहू रह चुकी थी, यानी कि दो विधवा उसके घर में रह चुकी थी।
अब दोस्तों, दोनों परिवार एक तरह से टूट गए थे और दोनों परिवार अधूरे रह गए थे। अब इसके बाद यह बात रमेश को पता चलती है तो रमेश और भी हताश हो जाता है, क्योंकि उसका जो बेस्ट फ्रेंड था वो इस दुनिया को छोड़ के जा चुका था। अब जो रमेश है वो एकदम खोया खोया सा रहने लगता है। तो जो रमेश की माँ है वो उससे कहती है कि बेटा तू ऐसा कर, गांव चला जा, वहाँ पे तुम्हारी दादी माँ है, उसके साथ रहे, गांव में रहेगा, किसी से घुलेगा मिलेगा तो थोड़ा अच्छा फील करेगा। तो यहाँ पे उसकी माँ उसको गांव भेज देती है। रमेश भी गांव आ जाता है और गांव आने के दूसरे ही दिन सुबह सुबह वो अपने दोस्त की माँ से मिलने के लिए पहुँच जाता है। वहाँ पर जैसे ही वो अपने दोस्त की माँ को देखता है तो उसे अपने दोस्त की बड़ी याद आती है और वो फूट फूट कर यहाँ पे रोने लगता है। उसके दोस्त की माँ भी उसको देखकर जोर जोर से रोने लगती है। दोनों एक दूसरे के गले लिपट लिपट कर रोते हैं कि मौसी ये कैसे हुआ, क्योंकि जो प्रदीप की माँ थी वो रमेश की मौसी लगा करती थी रिश्ते में। और उसके थोड़ी देर बाद वो लोग अपने आप को सांत्वना देते हैं और कहते हैं कि ये तो भगवान की मर्जी थी, इसमें हम लोग भला क्या कर सकते हैं। तो वहाँ पर माहौल थोड़ा शांत हो जाता है। इधर जो प्रदीप की पत्नी थी रंजना, वह उनके लिए चाय नाश्ता लेकर आती है। यहाँ पर जो रमेश की मौसी है वो रमेश से कहती है कि बेटा बुरा तो तुम्हारे साथ भी बहुत ही ज़्यादा हुआ है और भगवान ना करे ऐसा किसी के साथ हो। तो यहाँ पर रमेश कहता है कि मौसी अब इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, ये तो भगवान की मर्जी थी, जो होना था वो हो गया। लेकिन रमेश यहाँ पर एक बात और कहता है, वो कहता है कि मौसी अगर तुम्हें किसी भी काम की ज़रूरत हो तो मुझे बेझिझक बता देना, आप बिल्कुल भी ये मत सोचना कि भाई मुझे कोई इससे परेशानी होगी, मैं भी तो आपका बेटा ही हूँ। तो यहाँ पर जो प्रदीप की माँ होती है, रमेश की जो मौसी होती है, वो कहती है कि बेटा कोई दिक्कत नहीं, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी तो मैं तुम्हें बता दूँगी। ऐसा कहने के बाद रमेश वहाँ से अपने घर अपनी दादी के पास आ जाता है। अब दोस्तों इसके बाद जो दो तीन दिन निकल जाते हैं, वो लोग आपस में मिलते रहते हैं। तो एक दिन क्या होता है, एक दिन जो रमेश की मौसी है वो रमेश के पास आती है और उससे कहती है कि बेटा ये बहू की पायल टूट गई है, तुम बाजार जाकर इसको ठीक करवा दो, मैं तुम्हें पैसे दे दूंगी, मुझे बता देना कितने पैसे इसमें खर्चा आया है। तो जो रमेश होता है वो उस पायल को लेकर बाजार जाता है और वहाँ पर जैसे सोनार के पास जाता है, सोनार उस पायल को देखने के बाद कहता है कि भाई अगर इसको बनाते हैं तो इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, तो मैं ऐसा करो कि इसको तोल कर मैं रख लेता हूँ और एक नई पायल आपको दे देता हूँ और उसमें वज़न की जो भी घटा बढ़ी होगी उसको कर लेंगे। तो यहाँ पर रमेश कहता है कि चलो भाई ठीक है, तुम ऐसा करो नई पायल मुझे दे दो। तो यहाँ पर जो रमेश है वो सुनार से उस नई पायल को ले आता है और लाने के बाद अपनी मौसी के हाथ में थमा देता है और उससे कहता है कि मौसी ये लो, भाभी को ये नई पायल दे देना। तो जो रमेश की मौसी होती है वो कहती है कि बेटा मेरे पास तो इतने पैसे भी नहीं, मैं पैसे वैसे ही तुमको बाद में देने वाली थी, ये बताओ कितना खर्चा आया इसके अंदर। तो यहाँ पर रमेश कहता है कि माँ अब तुम मेरी माँ ही हो और जब तुम मुझे पैसे दोगी उसी टाइम पे पूछ लेना कि कितना खर्चा आया है, मैं कहीं भागा थोड़ी ना जा रहा हूँ। तो यहाँ पर जो रमेश की मौसी होती है उस पायल को ले जाकर अपनी बहू को पहना देती है, रंजना को, कि बेटी ये लो, तुम्हारी पायल ठीक हो गई है। अब दोस्तों उसके बाद ऐसे ही करते करते कुछ दिन और निकलते हैं तो एक दिन जो रमेश की मौसी है वो उससे कहती है कि बेटा रंजना की बुआ के यहाँ पर किसी की शादी है तो इसको जाना होगा, क्या तुम उससे वहाँ तक छोड़ दोगे? तो यहाँ पर कहता है कि हाँ मौसी, जब तुम कहो मुझे बता देना, मैं इसको वहाँ पे छोड़ दूँगा। जो रमेश की मौसी होती है वो कहती है कि बेटा कल सुबह ही इसको छोड़ना है तो तुम कल तैयार रहना। रमेश इस बात को सुनने के बाद अपने घर जाता है। सुबह जैसी होती है तो वो उठता है, उठने के बाद तैयार होता है, तैयार होने के बाद अपनी बाइक को निकालता है और अपनी मौसी के घर पे पहुंच जाता है और मौसी से कहता है कि मौसी भेजो भाभी को, मैं उन्हें इनकी बुआ के यहाँ पर छोड़ आता हूँ। यहाँ पर रंजना और रमेश दोनों एक बाइक पर बैठकर रंजना की बुआ के यहाँ जहाँ पर शादी थी वहाँ के लिए निकल देते हैं। रास्ता थोड़ा लंबा था, लगभग 50 किलोमीटर का सफ़र उन्हें तय करना था। तो रास्ते में एक कोल्ड ड्रिंक की दुकान होती है, वहाँ पर रमेश गाड़ी को रोकता है और रोकने के बाद रंजना से उतरने के लिए कहता है। रंजना गाड़ी से उतरती है और वहाँ से कुछ कोल्ड ड्रिंक और नमकीन वो ख़रीदता है। ख़रीदने के बाद अपनी भाभी को उनको देता है कि भाभी ये लो, इनको पी लो। तो यहाँ पे जो रंजना है वो कहती है इनकी क्या ज़रूरत थी, इतना लंबा सफ़र थोड़ी ना है। तो यहाँ पर रमेश कहता है काफ़ी लंबा सफ़र है, गर्मियों का टाइम है, थोड़ा सा रेस्ट भी हो जाएगा और यहाँ पर इनको पी लेते हैं, उसके बाद थोड़ी राहत भी मिलेगी। तो यहाँ पर रंजना और रमेश वहाँ पर कोल्ड ड्रिंक और नमकीन खा पी लेते हैं। इसके बाद जैसे चलने वाले होते हैं तो रमेश अपने पास से तीन हज़ार रुपये निकालता है और रंजना को देने लगता है। रंजना कहती है कि इनकी कोई ज़रूरत नहीं है, माँ जी ने मुझे पैसे दिए हैं, तुम इन्हें वापस रख लो। रमेश कहता है कि अगर ज़रूरत पड़े तो खर्च कर देना, अगर खर्च ना हो तो वापस लाकर मुझे ही दे देना। तो रंजना उन पैसों को अपने पास रख लेती है और इसके बाद वो लोग बाइक पर बैठते हैं और वहाँ से रंजना की बुआ के घर पे चल देते हैं। थोड़ी देर के बाद वो लोग वहाँ पर पहुँच जाते हैं। वहाँ पर रमेश का अच्छी तरह से स्वागत किया जाता है, उसको बिठाया जाता है, चाय पानी पिलाई जाती है और अब इसके कुछ देर बाद वो वहाँ पर डटने के बाद वहाँ से वापस रवाना हो जाता है। रवाना होने के बाद वो अपने घर आता है और अपनी दादी के साथ वहाँ पर रहने लगता है। अब इसके सात दिन बाद उसकी जो मौसी है वो फिर से उससे कहती है कि बेटा अब मुझे छोड़ने के लिए चलो। तो यहाँ पर शाम का टाइम था, रमेश और रमेश की मौसी बाइक पर बैठते हैं और रंजना की बुआ के यहाँ पर जहाँ पर शादी थी वहाँ पर पहुँच जाते हैं। वहाँ पर जाने के बाद रात हो रही थी तो जो रमेश की मौसी है वो कहती है कि बेटा रात काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, तुम ऐसा करो सुबह चल चलना, सुबह हम तीनों एक साथ चल देंगे।
तो रमेश भी एग्री हो जाता है कि चलो कोई दिक्कत नहीं, हम तीनों सुबह एक साथ ही चल देंगे। तो शादी का माहौल था, वहाँ पर जो रंजना होती है वो रमेश को देखती है, वो एक कोने में खड़ा हुआ था। तो वह उससे पूछ लेती है कि आपने खाना खाया या नहीं। तो यहाँ पर रमेश कहता है, खा लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं अपने आप खाना खा लूँगा। तो यहाँ पर रंजना रमेश को बुलाती है, एक टेबल पर बैठाती है और दोनों एक साथ बैठकर खाना खाते हैं। अब इसके बाद शादी अच्छी तरह से निबट जाती है, सुबह हो जाती है और सुबह रमेश और रंजना और उसकी मौसी तीनों बाइक पर बैठकर वापस अपने घर आ जाते हैं, अपने गांव आ जाते हैं। अब दोस्तों इसके बाद जो रमेश है वो अपने घर चला जाता है। रमेश की मौसी और उसकी बहू रंजना वो अपने घर में अपना काम धंधा देखने लगते हैं। अब ऐसे ही करते करते कुछ दिन और बीतते हैं। एक दिन क्या होता है, सुबह सुबह बारिश हुई थी और बारिश के टाइम में फिसलन चारों तरफ हो चुका था और जो रमेश की मौसी थी वह घर से बाहर कहीं जा रही थी और उनका पैर फिसल जाता है और उनके घुटने में कोई चोट लग जाती है। अब वो दर्द से ज़ोर ज़ोर से करा रही थी तो जो रंजना है वो थोड़ी सी होपलेस हो जाती है। वो सोचती है कि अब क्या किया जाए, क्योंकि दोनों सास बहू थी घर पे और कोई भी नहीं था। तो पड़ोस के एक बच्चे को भेजती है कि भाई तुम रमेश को बुला के लाओ, उनसे कहो कि तुम्हारी मौसी के पैर में चोट आई है। तो वो बच्चा वहाँ से जाता है सीधा रमेश के पास और रमेश से कहता है कि तुम्हारी मौसी के पैर में चोट आई है, वो फिसल कर गिर गई है। तो रमेश अपने घर से अपनी बाइक निकालता है और उसको लेकर सीधा अपनी मौसी के पास जाता है। वहाँ पर पूरा के पूरा मामला देखने के बाद वो रंजना से कहता है कि तुम ऐसा करो, मौसी को उठाओ और पीछे तुम बैठ जाओ, बीच में मौसी को बैठाओ और इनको हॉस्पिटल ले चलते हैं। यहाँ पर जो रमेश है रंजना को पीछे बिठाता है, अपनी मौसी को बीच में बिठाता है और उनको सीधा हॉस्पिटल ले जाता है। वहाँ पर डॉक्टर को दिखाया जाता है, डॉक्टर देखता है, जांच पड़ताल करने के बाद बताता है कि इनके घुटने में फ्रैक्चर आ गया है, इसमें थोड़ा ज़्यादा खर्चा आएगा। तो यहाँ पर जो रमेश होता है वो झट से बोल पड़ता है, डॉक्टर साहब आप पैसों की चिंता मत करो, पैसे मैं जमा कर दूंगा, आप केवल इलाज पे ध्यान दो और इलाज अच्छी तरह से करा दो। तो जो डॉक्टर साहब है वो इलाज चालू करते हैं। रमेश बीस हज़ार रुपये काउंटर पे जमा करा देता है, कैश काउंटर पे, और इलाज चलने लगता है। इलाज चलता रहता है और जो फ्रैक्चर का इलाज है दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे वो थोड़ा लंबा चलता है। अब जो रमेश होता है वो उनको हॉस्पिटल में छोड़ने के बाद अपने घर जाता है, पूरी की पूरी कहानी अपनी दादी को सुनाता है कि भाई इस तरह से उसकी माँ के पैर में फ्रैक्चर आ चुका है। तो उसकी दादी भी सभी बात को समझती है और उनके लिए खाना बनाकर रमेश को दे देती है कि भाई चलो जाओ, जाकर खाना दे आओ।
तो रमेश अपने घर से बना हुआ खाना लाता है और रंजना और अपनी मौसी को खाने के लिए देता है। तो यहाँ पर जो रंजना होती है वो कहती है कि तुमने खाना खाया? तो यहाँ पर रमेश कहता है, मैं बाद में खा लूँगा, तुम लोग खा लो। तो यहाँ पर रंजना रमेश को अपने साथ बैठाकर फिर से खाना खिलाती है। सभी लोग बैठकर खाना खाते हैं और उसके बाद रमेश घर चला जाता है। ऐसे करके वो फिर अगले दिन आता है, अगले दिन फिर खाना लाता है। वो लोग एक साथ बैठकर खाना खाते हैं। इधर जो उसकी मौसी थी उसका इलाज चला हुआ था और इलाज चलते चलते कुछ दिन हो जाते हैं, यानी कि सात आठ दिन बीत जाते हैं। तो एक दिन रंजना बोल पड़ती है कि रमेश तुम ऐसा करो, मुझे भी घर ले जाओ, मैं भी नहा धोकर अपने कपड़े चेंज कर लूँगी, काफ़ी दिन हो गए मुझे हॉस्पिटल में रहते रहते। तो रमेश रंजना को अपने साथ बैठाकर उसके घर पे जाकर ड्रॉप कर देता है। अब दोस्तों इसके बाद धीरे धीरे टाइम ऐसे ही बीतता रहता है और जो मौसी है उसके पैर का फ्रैक्चर ठीक हो जाता है। उसके बाद जो टोटल बिल है वो लगभग साठ हज़ार रुपये का बनता है। रमेश हॉस्पिटल का पूरा के पूरा बिल चुका देता है और उसके बाद रंजना और अपनी मौसी को लेकर घर आ जाता है। घर जैसे ही आता है तो जो रमेश की मौसी है वो अपनी बहू को अपने पास बुलाकर बैठाती है और दूसरी तरफ रमेश से कहती है कि बेटा यहाँ पर आओ। उसको अपने पास बैठाती है और उससे पूछती है कि अगर मैं तुमसे कुछ मांगूं तो तुम मुझे दोगे? तो यहाँ पर रमेश कहता है कि मौसी आप एक बार बोल के तो देखो, मैं आपके लिए जान भी हाजिर कर दूंगा, क्योंकि तुम मेरे दोस्त की माँ हो तो मेरी भी माँ ही हो। तो यहाँ पे जो रमेश की मौसी है वो उससे कहती है कि बेटा मैं चाहती हूँ कि तुम मेरी बहू रंजना से शादी कर लो। ऐसा सुनने के बाद रमेश थोड़ा सा चुप पड़ जाता है। थोड़ी देर के लिए माहौल थोड़ा सुनसान वहाँ पे हो जाता है। फिर उसके बाद रमेश कहता है कि मौसी इसके लिए तो आपको मेरे पिताजी से बात करनी होगी और उससे पहले मैं चाहता हूँ कि इसमें रंजना की राय भी जाननी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे रमेश का कोई भी नेगेटिव पॉइंट नहीं था, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों रमेश के इरादे बिल्कुल भी गलत नहीं थे। तो इसीलिए वह अपनी मौसी से कहता है कि मौसी इसके लिए पहले तो पिताजी से बात करनी होगी, लेकिन उससे पहले मैं रंजना से बात करना चाहूँगा, क्या रंजना इस बात के लिए एग्री है? तो यहाँ पर रंजना भी एक बार चुप हो जाती है, लेकिन उसके बाद अगले ही क्षण वो बोल पड़ती है, कहती है कि जैसी सासू माँ चाहे वैसा ही होगा, उनकी बातें सर आंखों पर। तो यहाँ पर रंजना की तरफ से भी हाँ थी। अब बात अटक रही थी तो केवल रमेश के पिता के ऊपर। तो यहाँ पर जो रमेश की मौसी है वो रमेश के पिता राकेश के पास दिल्ली फ़ोन करती है और उनको ये बात बताती है। तो रमेश का जो पिता राकेश होता है वो कहता है कि भाभी जी ये बातें फ़ोन पर नहीं हुआ करती, मैं ऐसा करता हूँ कल मैं गांव आता हूँ और वहीं पर ये बातें करेंगे।
तो उसके अगले ही दिन जो रमेश का पिता राकेश है, वो गांव आ जाता है और गांव आने के बाद बात को पक्की करता है और कहता है कि हमें भी बड़ी खुशी होगी कि इन दोनों की शादी हो जाए। तो दोनों का घर उजड़ा पड़ा है, दोनों का जीवन अच्छी तरह से कट जाएगा और भगवान इनको सुखी जीवन दे। तो दोनों की बड़ी धूमधाम से रीति रिवाज से शादी करवा दी जाती है। दोनों की शादी होती है और यहाँ पर जो रमेश होता है अपनी पत्नी को लेकर, यानी कि रंजना जिससे अब तक वो भाभी कहा करता था, उसको लेकर और अपनी मौसी को लेकर सीधा दिल्ली चला जाता है और वहीं पे सभी लोग एक साथ प्यार से रहा करते हैं। यहाँ पर ये परिवार पूरी तरह से अलग अलग टूटा जो पड़ा था, वो एक साथ होकर बड़ी अच्छी तरह से हंसी खुशी वो लोग वहाँ पर रहा करते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की कहानी, आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। बाकी आपको इस कहानी से सीखने को क्या मिला इसके बारे में भी ज़रूर बताएं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान।